हेलो मैं डियर फ्रेंड्स वेलकम टू MAA Education King चैनल और यूट्यूब टूड़े वी लर्न हाव टू डिसकॉंट इन MS Excel दोस्तों MS Excel में डिसकॉंट निकालना बहुत आसान है और यह बहुत ज़्यदा उप्योगी है तो चलिए आज हम लोग डिसकॉंट निकालना सीखते हैं MS Excel में जैसे कि आप लोग यह data देख रहे हैं हम item लिए हैं quantity लिए हैं price लिए हैं total लिए हैं discount लिए हैं और total amount लिए हैं उसके बाद grand total लिए हैं तो जैसे कि यहाँ पर आप लोग देख रहे हैं monitor है monitor दो piece है और एक piece का हमको परता है पांच जार पांच सो रुपिया इसी तरह से कीबोड है कीबोड 13 पीस है और एक पीस का परता है हमको प्राइस 230 रुपिया तो सभी का पहले हमको टोटल निकालना होगा कि दो मॉनिटर का हमको कितना परता है तो ये total निकालने के लिए हमको multiple करना होगा तो multiple करने से पहले हमको यहाँ पर equal type करना होगा equal type करने के बाद आपको quantity लेना है तो जिस भी sale में आपका quantity हो तो वो quantity ले लिजेगा आप अभी हम monitor का निकाल रहे हैं तो monitor का मेरा quantity B3 में है तो हम यहां से B3 type कर देते हैं B3 type करने के बाद हमको यहां से multiple का symbol लेना है multiple का symbol लेने के बाद आपको price लेना है तो price अभी मेरा है C3 में तो हम यहां से C3 type कर देते हैं C3 type करने के बाद आपको inter button press करना है inter button press करते ही आप लोग देख सकते हैं कि monitor दो piece का यहाँ पर total आ चुका है 11,000 रूपिया अगर आप चाहते हैं कि बांकी के sale पर यह formula पेस्ट हो जाए तो इस sale के आपको right corner पर आ जाना है तो plus का icon बन जाएगा तो इस plus के icon पर आपको left button प्रेस करके रखना है और नीचे की order drag करना है तो मैं यहाँ से drag कर लेता हूँ तो drag करते ही आप लोग देख सकते हैं कि बांकी के item का भी यहाँ पर total आ चुका है अब हम लोग total amount निकाल लेते हैं यानि कि discount 10% यह 5% यह छूट करके हमको कितना total होता है वो total हमको अभी निकालना है जैसे कि 11,000 है 11,000 पर हम 10% का discount दे रहे हैं तो 10% का discount जो दे रहे हैं तो 10% minus करके हमको कितना total होता है वो total हमको यहाँ पर निकालना है तो यह discount हमको यहाँ पर निकालने के लिए सबसे पहले equal type करना है equal tap करने के बाद आपको जिस भी sale में आपका total हो वो sale को आपको select कर लेना है तो अभी मेरा D3 में है यहाँ पर total तो मैं D3 को select कर लिया D3 select करने के बाद आपको minus लेना है minus लेने के बाद आपको bracket लेना है ब्राइकेट लेने के बाद आपको फीर से जिसमें टोटल है आपका वही सेल को सेलेक्ट करना है अभी आपर मेरा D3 है तो मैं D3 को सेलेक्ट कर लेता हूँ D3 सेलेक्ट करने के बाद मल्टीपल का सिंबोल लेना है तो मैं मल्टीपल का सिंबोल लेता हूँ multiple का symbol लेने के बाद आपको discount लेना है तो अभी मेरा 10% monitor पर दे रहे हैं तो ये 10% मेरा E3 में है तो हम यहां से E3 ले लेते हैं E3 लेने के बाद आपको bracket close कर देना है तो मैं bracket यहां पर close कर दिया close करने के बाद आपको intermittent press करना है इंटर बटन प्रेस करते ही आप लोग देख सकते हैं कि मॉनिटर का जिसकोंट देख करके टोटल यहाँ पर 9,900 रुपिया आ चुका है बांकी के सेल पे इसको पेस्ट करने के लिए इस सेल के आपको राइट कॉर्नर पे आ जाना है और आपको लेट बटन प्रेस करके रखना और नीचे के और ड्रैग करना है तो मैं यहाँ तक ड्रैग कर लिया और बांकी के सेल पे आप लोग देख रहे हैं कि मैं यहाँ तक ड्रैग नहीं किया हूँ इसका रिजन है कि मैं बांकी के सेल पे पेस्ट क्यों नहीं किया हूँ क्योंकि यहाँ पर आप लोग देख रहे बाकी के सेल में भी तो मेरा रिजल्ट गलत आएगा इसके लिए हमको कुछ अलग formula टैप करना होगा आपको हमेशा याद रखना है अगर आप discount देते हैं जैसे कि 10% दिये हैं उसमें percent symbol का आप यूज किये हैं तो आप formula में percent का यूज नहीं किजेगा अगर आप discount देते हैं और percent symbol का यूज नहीं करते हैं तो आपको formula में percent symbol का यूज करना है तो चलिए हम इसको करके देख लेते हैं कि इसमें percent symbol का यूज नहीं है तो इसके लिए हम कौन सा formula apply करेंगे तो यहाँ formula apply करने से फ़ले equal type कर देते हैं equal type करने के बाद आपका जिस भी sale में total हो वो total यहाँ select कर लिजेगा तो अभी हम pen drive का निकाल दे हैं तो pen drive का total d8 में है तो मैं d8 को select किया d8 select करने के बाद आपको minus का symbol लेना है minus की symbol लेने के बाद आपको bracket लेना है bracket लेने के बाद फिर से आपका जिस sale में total हो वही sale को select करना है अभी हम pen drive का निकालने है तो pen drive का total d8 में है तो मैं d8 को select कर लेता हूँ तो अभी मेरा E8 में है 5%, तो मैं यहां से E8 को सलेक्ट कर लेता हूँ, E8 को सलेक्ट करने के बाद आप यहां पर देख सकते हूँ, कि इस डिस्कॉंट में % सिंबोल का यूज नहीं किया गया है, तो इसलिए हम यहां पर % सिंबोल का फॉर्मूला में यूज करेंगे, बांकी के सेल पर भी मैं इसको पेस्ट कर देता हूँ, तो इस कॉर्नर पर मैं जाता हूँ, कॉर्नर पर जाने के बाद आपको लेट बटन प्रेस्ट करके रखना है, और नीचे के ओर ड्रैग कर लेना है, तो मैं नीचे के ओर ड्रैग कर लिया, तो drag करते ही आप लोग देख सकते हैं कि USB और printer का भी यहाँ पर total आ चुका है अब हम इसका grand total निकाल लेते हैं तो grand total निकालने के लिए आपको sum formula का use करना होगा तो formula use करने से पहले equal लेना है तो मैं equal type किया equal type करने के बाद आपको sum type करना है sum type करने के बाद आपको open bracket लेना है open bracket लेने के बाद आपको first data लेना है तो मैं यहाँ से first data ले लेता हूँ F3 तो first value हम यहाँ पर ले लिये हैं F3, F3 लेने के बाद आपको clone लेना है clone लेने के बाद आपको last value ले लेना है तो अभी मेरा last value printer है और printer का total amount F10 में है तो मैं F10 यहां से ले लेता हूँ F10 लेने के बाद आपको bracket को close कर देना है तो मैं यहां से bracket close कर दिया close करने के बाद आपको interpretant press करना है interpretant press करते ही आप लोग देख सकते हैं कि इसका यहां पर grand total यहां पर आ चुका है अगर आप लोगों को यह video अच्छा लगा है तो like करे, comment करे और इस video का link अपने दोस्तों के साथ भी जरूर से एर करे जिससे की आपके friend भी इस चीज़ को जान ले